दोस्तों कहानी शरू करू एना पहला विडियो लाइक करीने चैनल सबस्क्राइब कर जो एक युवक ना लगन थया घर मा नववधु आवी अने घर आनंद उल्लास्ती गुंजवा लागियू। नवी आवेली वहु बधानी खूब सारसंभार राखती हती। भाईये पोतानी पत्नी ने पुछियू हूँ जोई रहो छू के वहुना आव्या पची तू थोड़ी उदास थाई गई छे आ माटे कोई खास कारण। पत्नी ए कहिऊ तमे कोई नोंध लिधी लगन पची आपनों दिकरो साव बदलाई गयो छे। ए मारी साथे बैसी ने वातो करतो पड़ हवे एने मारा माटे टाइमज नथी क्यारे क्यारेक जवातो थाई छे जो एका दिवसनी रजा पड़े तो वहुने लईने एना ससराने त्या जतो रहे छे मारा करता तो एनी सासू साथे हवे वधारे वातो करे छे मने एहू लागे छे के आपनों दिकरो हवे अड़दो एना ससरानों थाई गयो छे। धा विचारो थी हूँ सतत बैचेन रहू छू। पेला भाईये पोतानी पतनी नो हात पोताना हात मा लईने कहियू तारी वात बिलकुल साची छे, हवे आपनों दिकरो पुरेपूरो आपनों नथी रहो पड मारे तने एक वात पुहवी छे। छे के आपनी वहुए आ घर मा आवी ने घर नू वातावरन बगाडी नाख्यू छे चोकरानी मम्मी बोली ना बिलकुल नहीं। एतो स्वभावनी बहुँ सारी छे, मारू अने तमारू बहुँ सारू ध्यान राखे छे, छोकराना पप्पाए हस्ता हस्ता कहियू गांडी कोई बिजानी दिकरी पुरेपूरी आपनी थाई जती होई, तो पछी आपनों दिकरो अड़धो एनो के एना माता पितानों उदास थोड़ू थवानू होए। मित्रों एक स्त्री पोतानू सर्वस्व छोड़ी ने आपणी थवा माटे आपणा आमणे आवे छे त्यारे जो आपणे पुरे-पुरा नहीं। मात्र अडधा पड एना अने एना परिवार ना बनिये। दोस्तों कहानी केवी लागी कॉमेंट्स मा जणाव जो अने वीडियो लाइक करीने चैनल सबस्क्राइब कर जो।